रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
आज रात 12 बजे के बाद इस राशि वालों के घर पधारेंगी महालक्ष्मी। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की रात एक चमत्कारिक रात रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की रात तुलसी विवाह है। साथ ही साथ दोस्तों आज साल की सबसे बड़ी एकादशी यानी कि देव उठनी एकादशी की तिथि है। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देव उठनी एकादशी की रात भगवान विष्णु चार महीने की निद्रा योग के बाद जागते हैं और सृष्टि का कार्यभार फिर से संभालते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि चतुर्मास की शुरुआत होते ही श्री हरि विष्णु शयन काल में चले जाते हैं और कार्तिक मास की देव उठनी एकादशी की रात वे जागते हैं। दोस्तों, इस रात भगवान विष्णु की और माता लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना और व्रत आदि किया जाता है। सभी एकादशियों में देव उठनी एकादशी का व्रत सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। लेकिन दोस्तों, यदि किसी कारणवश आप इस दिन व्रत नहीं रख पाए हैं तो आपको हम बता दें कि आप इस रात अपने घर के मुख्य द्वार पर घी का दीपक ज़रूर जला दें। और अगर आपके घर में आंगन में माँ तुलसी जी हैं तो माता तुलसी जी के आगे भी आप घी का दीपक ज़रूर जलाएं। इससे भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और साथ ही साथ माता लक्ष्मी आपके घर पर वास भी करती हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऐसा कहा जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी जी बेहद ही ज़्यादा प्रसन्न अवस्था में रहती हैं और इस दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी पूरी सृष्टि का भ्रमण करती हैं। इस दिन भगवान विष्णु की कृपा से धन हानि की समस्या से भी छुटकारा मिल जाता है। अगर आप भी धन की तंगी से छुटकारा पाना चाहती हैं तो आज के दिन आप एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, क्योंकि यह उपाय बहुत कारगर साबित हो सकता है। दोस्तों, ये उपाय इस प्रकार है कि आप इस दिन पूजा अर्चना के साथ साथ भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की आरती अवश्य करें। जी हाँ दोस्तों, आरती करने से भगवान भगवान श्री हरि विष्णु और देवी माँ लक्ष्मी जी की जातक पर विशेष कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि आज की रात एक चमत्कारिक रात रहने वाली है और दोस्तों, आज रात 12 बजे से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा कुछ राशि वालों पर भी होने वाली है, जिससे कि अब इन राशि वालों की सोई हुई तकदीर जागने वाली है। इन राशि वाले लोगों के घर अब महालक्ष्मी आज रात पधारने वाली हैं, जिससे कि अब इन राशि वालों को अपने जीवन में धन की तंगी से छुटकारा मिलने वाला है। साथ ही साथ साथ ही साथ अब इन राशि वालों को अपने जीवन में कई सारे बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे, जिससे कि इनका जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है। दोस्तों, आखिर ये राशियाँ कौन सी हैं, इन्हें क्या लाभ देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। साथ ही साथ दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय लक्ष्मी नारायण ज़रूर लिख दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इन राशि वाले लोगों के ऊपर माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा होने वाली है। और आपको बता दें कि अब आपकी कड़ी मेहनत का लाभ आपको मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों आने वाला समय आपको अपने कार्यक्षेत्र और व्यवसाय में अपार सफलता दिलाने वाला रहेगा। इन राशि वालों की अब सारी कठिनाइयाँ दूर होंगी और इनका भाग्योदय होगा। माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा से ये राशि वाले लोग अब दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की करने वाली हैं। दोस्तों, बता दें कि सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि इस राशि के लोगों के लिए ये संयोग धन लाभ लेकर आएगा। बता दें कि इन पर माता लक्ष्मी की कृपा धन के रूप में बरसेगी। यदि अभी तक आपके सभी काम बिगड़ रहे थे तो ये वक्त खुशियाँ मनाने का है, क्योंकि दोस्तों महालक्ष्मी की कृपा से आपके अब सारे काम बनेंगे। दोस्तों, बता दें कि अगली जो राशि है वह है तुला राशि। बताना चाहेंगे कि इस दौरान आप नौकरी या व्यापार किसी भी क्षेत्र में हो, आपको धन लाभ होने के प्रबल योग बन रहे हैं। जी हाँ, इस राशि के कई लोगों को इस दौरान नई नौकरी मिलने के योग हैं। सेहत संबंधी किसी भी प्रकार की परेशानी में आपको इस दौरान राहत मिल सकती है। आप लोगों का अटका हुआ पैसा वापस आपको प्राप्त हो सकता है। आपके पार्टनर के साथ आपके संबंध इस दौरान मधुर रहेंगे।
दोस्तों, अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि इस राशि के लोगों के जीवन में अब कई बदलाव आने वाले हैं। यह समय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस राशि के लोगों के ऊपर शुक्र देव की कृपा रहेगी, जो कि धन विलासिता और रोमांस के कारक हैं। यानी कि इस महासंयोग के बाद इस राशि के लोगों को ये तीनों ही चीज़ें प्राप्त होने के योग बन रही हैं। इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। बताना चाहेंगे कि आपको अब अचानक धन प्राप्ति के योग बन रही है। यदि किसी की नौकरी छूटी हुई है या नहीं मिल रही है तो उसे इस दौरान नौकरी भी आसानी से मिल सकती है। बता दें कि ग्रहों के शुभ प्रभाव से आपको तरक्की मिलेगी, मानसिक तनाव आपका दूर होगा, आय बढ़ने के योग बन रही हैं। इस दौरान शहर से बाहर की यात्रा का भी आपको लाभ अवश्य मिलेगा। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है मिथुन राशि। बताना चाहेंगे कि इस राशि के लोगों को इस महासंयोग के बनने के बाद बहुत जल्द कोई बड़ी खुशखबरी मिलने के योग हैं। व्यापारी अपने व्यापार में इस दौरान विस्तार करेंगे, जिससे उन्हें काफ़ी लाभ हो सकता है। व्यापार में आपको नए अवसर मिलेंगे, अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे। इस राशि के लोगों का समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, जिसका इन्हें भविष्य में काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है मकर राशि। बताना चाहेंगे कि अगले छः महीने इस राशि के लोगों को अत्यधिक धन लाभ के योग बन रही हैं। जी हाँ, यदि सही दिशा में निवेश आप करेंगे तो आपके करोड़पति बनने के भी योग बन रही हैं। यदि आप कोई नई वस्तु खरीदने का मन बना रही हैं तो ये सही समय है, इससे आपको लाभ प्राप्त होगा। व्यापारियों के लिए आने वाले छः महीने बहुत ही ज़्यादा अच्छे रहेंगे। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है कुंभ राशि। बताना चाहेंगे कि कुंभ राशि पर भी महालक्ष्मी की कृपा बरसने वाली है। यदि आप अपने रोजगार या धन को लेकर कोई प्लानिंग कर रही हैं तो ये बिल्कुल सही वक्त है। इस समय आपके सारे काम सफल होने के प्रबल योग बन रही हैं। यदि आपने कोई भी ऐसे गलत फैसले लिए थे जिससे आपको अत्यधिक हानि हुई हो तो इस समय में आपकी उस सारी हानि की भरपाई हो जाएगी। यदि आप व्यापारी हैं तो नया व्यापार करने का भी आपका योग बन रहा है। दोस्तों, अगली जो राशि है वह है वृषभ राशि। बताना चाहेंगे कि इस दौरान नए रोजगार आपको मिलेंगे, जिससे आपकी आय में वृद्धि होगी। यदि आप प्रॉपर्टी संबंधी मामलों में डर रही हैं तो घबराइए नहीं, सोच समझ कर लिए गए फैसले से आपको धन लाभ ही होगा। यदि आपका कोर्ट या कचहरी में कोई केस चल रहा है तो ये समय आपको जीत दिलवा सकता है। इस वक्त आप अपनी मेहनत के बल पर आगे बढ़ेंगे।
दोस्तों, अंतिम राशि है धनु राशि। बताना चाहेंगे कि आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। आपके जीवन में धन दस्तक देगा। यदि आप अविवाहित हैं तो इस समय में आपकी शादी तय हो सकती है। इस राशि के लोगों के पूरे परिवार पर महालक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। किसी धार्मिक स्थान पर आप जा सकती हैं। इन छः महीनों में यदि आप कोई नया काम शुरू करने की सोच रही हैं तो बिना देरी किए उसे आप शुरू कर सकती हैं। इससे आपको धन लाभ अवश्य प्राप्त होगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।